हलो दोस्तों वेलकम बैक यूर मेडिकल चैनल, M.I. Medicine Info दोस्तों आज एक नया टोपिक लेका है आपके बीच EcoSprint Tablet EcoSprint Tablet के बारे में बात करेंगे क्या इसकी composition होता है इस बीमारी में इसके इस्तमाल किया जाता है दर्द में काम करती है, बुखार उतारने का काम करती है या फिर खोन को पतला करने का काम करती है या नहीं करती है कैसे इसके mechanism है, क्या इसके dose है, क्या इसके side effect है और क्या इसके contraindication है, यानि किन लोगों को देना नहीं चाहिए और किन लोगों को देना चाहिए तो overall इसके सारे topic के बारे में बात करेंगे Hindi plus English में चलिए start करते हैं देखिए दोस्तो, it is a class of NSAID drug यह है एक non-steroidal anti-inflammatory class की दवाई होती है तो अगर आप eco-spirin tablet की बात आती है तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि eco-spirin की जो class है, NSAID class की एक drug है तो यह क्या है, देखिए एक enzyme होता है जो की cyclo-oxygenous enzyme होता है तो यह जो है इसको प्रभावीत करती है यह cox enzyme जो होता है, वो inflammation और दर्द के लिए जिम्मेदार होता है आगे लिखा है, this enzyme is responsible for inflammation and pain यह enzyme inflammation तता दर्द के लिए जिम्मेदार होता है तो ये enzyme जो होता है, cox enzyme जो होता है, वो body में inflammation और दर्द को बनाता है, यानि इसके लिए ये जिम्मेदार होता है, इस enzyme पर जागर के ये eco-sprin काम करती है, आगे बढ़ते हैं, eco-sprin is used to reduce inflammation and pain, तो eco-sprin दर्द और inflammation को कम करती है, तो दोस्तों ये चीज़ आप clear हो गई है, कि eco-sprin जो tablet होती है, जिसके अंदर composition होता है, aspirin, वो आपके दर्द और inflammation को कम करती है, अब आगे बढ़ते हैं, it has anti-platelets action, या दबाई platelets के cloth को नहीं बनने देती, यानि platelets के cloths बन जाते हैं, उनको बनने से ये रोकती है eco-sprin, eco-sprin also use blood thinner, because it prevent cloth formation of blood, eco-sprin रक्त पतला करने क इस्तिमाल की जाती है, क्योंकि यह रक्त में रक्त का थक्का नहीं जमने देती, तीकि दो चीज़ दो सो clear हो जाती है, एक तो ये platelets के cloth को नहीं बनने देती, और ये जो है, खोन के रक्त में जो platelets होते हैं, उनमें ठक्का नहीं जमने देती, तो खोन को पतला करने का भी का कि यहां के बढ़ते हैं यूज की बात करते हैं कि पिर्बेंट of angina खत्रे से बचाती है एंजाइना का टेक जो आता है उसके खत्रे से यह भचाती है हर्ड रिलेटिड चेस्ट पेन हर्दिय से जुड़ा च््छाती में दर्द को ठीक करती है जैसे कि गिसी तरह का हर्दिय मे पतला करने का काम करती है तो इसकी ये यूज है प्रिवेंट ओफ एंजाइना, हार्ट रिलेटिट चेस्ट पेन प्रिवेंशन ओफ हार्ट अटेक, यूज ब्लेट थिनर तो ये सब चीज एंजाइना कातरे से बचाएगी हिर्दे से जोड़ी चाती से जोड़ी दर्द को कम करती है हार्ट अटेक से बचाती है, रख्त को पतला करती है चलिए, आगे बढ़ते हैं इंपोटेंट, देखिए मैंने इसमें लिखे रखा है महतपूल चीज है, रूट ओफ ड्रग देखिए आइवी भी इसको यूज किया जाता है इस को शिम्धार छाता है इसको खाया भी चा सकता है क्लिए रहे, इसका ब्रe Melbourne है इसका proposition इसकाबिए इसका अंडर होता है इस에 स्प्रीन चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं side effect की बात करते हैं दुस्परभाव क्या देखने के लिए मिल सकते हैं इसके use के बाद अगर patient इसको खाता है तो जी घबरा सकता है उल्टी जैसा हो सकता है hard man छाती में जलन हो सकती है bleeding रक्त स्राव हो सकता है bleeding हो सकती है नाकञ से इस तुमक irritation पैट में किसी तरह की irritation हो सकती है side effect इसके कुछ इस तरह के देखे जाते है next बढ़ते हैं इसके contra indication पे तो contra indication में पैप्ती कलसर अगर किसी को पैट में चाले हैं पैप्ती कलसर की disease है तो उसको इस्तमाल नहीं किया जाएगा क्योंकि उससे क्या होता है कि छालो पुछ आगर ब्लेडिंग कर सकता है तो पैप्टी कलसर के जो पिशेंट है उनको यूज में नहीं लाय जाएगा उनके लिए बिल्कुल कॉंटर इंडिकेशन है बिल्कुल भी नहीं दी जा सकती लीवर डिजीज है किसी का किसी भी तरह कि अगर बीमारी है डिजीज है उनके लिए भी यह नहीं है टैबलेड दी जाएगी प्रेग्नेंसी में गरबावस्ता में इसको use में नहीं लाया जा सकता, contraindication है, देखिए यहां मैं pregnancy में इसको मना कर रहा हूँ, और एक जगा pregnancy में भी इसका इसका इस्तमाल किया जाता है, आगे जब आप चलेंगे मैं इसका ये बारे में बता हूँगा, अभी यहां pregnancy में contraindication है, करभावस्ता में नहीं use की जा सकती chicken pox, chicken pox बिमारी होते हैं इसको माता बोलते हैं, उसमें भी इसका use नहीं जा सकता है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आगे बात करेंगे इसके dose की, देखिए वैसे तो depend करता है, patient की severity पर depend करता है, कितनी dose दी जानी चाहिए, मगर हम यहां पर बात करेंगे एक standard dose की, तो 75 mg यह tablet होती है, और दिन में एक बारी इसका इसका इस्तमाल किया जाता है, देखिए, मैंने यहां पर लिखके रखा है, important, यानि महत्पून, यह एकदम golden lines है, इनको समझने की आपको बहुत जरूरत है, दिहान से समझेगे, sometime this medicine is also prescribed for pregnant female for pregnancy loss, कभी-कभी यह दबाई गर्भावत इसको contradiction बताया था, यानि pregnancy में इसका use नहीं किया जा सकता, अब यहां पर हमने important note में क्या बताया, कभी-कभी जो gynecologist होती है, वो गर्भ को बचाने के लिए इसको देती है, patient को, आगे बढ़ते हैं, चलिए, in pregnancy this medicine can only use after doctor prescription in proper manner and condition, गर्भावस्त में यह दबाई, doctor gynecologist की सला पर ही दी जाएगी जो gynecologist है, जिनसे treatment चल रहा है, यह सिर्फ gynecologist ही prescribe कर सकती है, आप खुछ से नहीं ले सकते है, या फिर दूसरे doctor भी इसको prescribe नहीं करेंगे, तो gynecologist जो होती है, वो गर्भावती महिला की situation को देख करके, pregnancy की हालत को समझ करके, जब इसका prescription करती है, I hope so आपको समझ में आगया होगा, EcoSpring क्या इसके dose है, क्या use है, कैसे काम करती है, चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में, एक नई information के साथ, तब तक के लिए, जैहिन जै भारत!